Hello friends, welcome to my channel Madhu's kitchen में। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ सिम्भल की बहुत ही टेस्टी और हेल्दी सब्जी जो कि विंटर्स में ही मिलती है और सिर्फ 2 महीने ही ये सब्जी मिलती है और ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ही आधा किलो सिम्भल लिए हैं। फ्रेंड्स, सिम्भल का पेड़ औषधिक रूप से भरपूर होता है। इसका पत्ता, फूल और जड़ सब औषधियाँ बनाने में काम आते हैं। आज हम इसकी सब्जी बना रहे हैं। तो सब्जी बनाने के लिए हमने इसका जो ग्रीन पार्ट होता है ना, उसकी हम सब्जी बना रहे हैं। और सब्जी बनाने के लिए देखिए अभी हमने इनको साफ नहीं किया है, सिर्फ इनको हमने बीच से कट किया है और इनके अंदर का जितना भी पार्ट है उसको हमें निकाल देना है। तो हमने उसको निकाल दिया है। तो ये जो ग्रीन पार्ट होता है, जब सिम्भल के पेड़ पर फूल आने वाले होते हैं तो ये उसकी कलियों के रूप में होता है। इसके अंदर से ही जब ये खिल जाता है तो इसके अंदर से ही फूल निकल कर आता है। फ्रेंड्स, इसकी सब्जी बहुत ही ज़्यादा लाभकारी होती है। इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो कि हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को बूस्ट करते हैं। इसके अंदर एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है, एंटी कैंसर प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है। हमारी स्किन के लिए भी ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है और महिलाओं में जो कमर दर्द की शिकायत होती है ना, उसके लिए भी ये सब्जी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। तो चलिए अब इसको हम साफ़ कर लेंगे। तो सबसे पहले अब हम इसको अच्छे से वॉश कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने इसको अच्छे से वॉश कर लिया है, कम से कम 2 से 3 बार हमने इसको वॉश कर लिया है। लेकिन इसके ऊपर अभी हल्का हल्का कालापन है, तो इसको भी हमें अच्छे से साफ करना है। इसके लिए हम इनको एक पैन में ट्रांसफ़र कर लेंगे और अब इनमें हम लगभग 1 गिलास पानी डाल देंगे, जिससे कि हमारे सिम्भल अच्छी तरीके से पानी के अंदर डिप हो जाएं। इतना हमें इसमें पानी डालना है। इसी के साथ इसमें हम आधा छोटा चम्मच नमक डाल देंगे और एक बार हम नमक को अच्छे से पानी के साथ मिक्स कर लेंगे। तो चलिए पैन को हम रख देंगे गैस पर और गैस की फ्लेम हमने ऑन कर दी है। तो पहले हम पानी में एक उबाल आने देंगे और अब देखिए पानी में एक अच्छा सा उबाल आ गया है। तो अब हम गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इनको 3 से 4 मिनट के लिए उबाल लेंगे। तो इनको इस तरीके से उबालने से इनके ऊपर जो भी कालापन, गंदगी टाइप के लगे रहती है वो भी अच्छे से रिमूव हो जाती है। और हमने जो पानी में नमक डाला है उसकी वजह से जो इसके अंदर एक लिसलिसापन होता है वो भी अच्छे से निकल जाता है। ये देखिएगा पानी में एक चिकनापन आ गया है, ये देखिएगा। तो ये भी सब रिमूव हो जाएगा और जो हमारी सिम्भल की सब्जी है वो चिपचिपी नहीं बनेगी। और अब देखिए पानी को उबलते हुए 3 से 4 मिनट हो गए हैं। तो अब गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इनके पानी को हम रिमूव कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने सारे सिम्भल के पानी को रिमूव कर दिया है और ये देखिए कितने बढ़िया से ये साफ हो गए हैं। ये देखिएगा एकदम क्लीन हो गए हैं और ये हल्के हल्के सॉफ्ट भी हो गए हैं। तो चलिए चलते हैं अब नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो यहाँ पर गैस पर हमने एक कढ़ाई रख ली है और उसमें 2 बड़े चम्मच हमने सरसों का तेल डाल लिया है और तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। फ्रेंड्स, ये सब्जी आप सरसों के तेल में ही बनाएं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होती है। और अब देखिए तेल भी अच्छे से गर्म हो गया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे 1 चम्मच जीरा।
और 1/4 चम्मच हम इसमें हींग डाल देंगे। हींग हमारे डाइजेशन के लिए बहुत ही अच्छा होता है और इससे सब्जी में फ्लेवर भी बहुत ही अच्छा आता है, तो इसलिए हींग को स्किप ना करें। और जीरे को भी अच्छे से तड़का लेंगे। अब डाल देंगे हम इसमें प्याज। तो यहाँ पर मैंने एक बड़े साइज की प्याज को देखिएगा इस तरीके से बारीक बारीक काट लिया है, इसको भी हम तेल में डाल देंगे। और मीडियम फ्लेम पर हम प्याज को इस तरीके से लगातार चलाते हुए भून लेंगे। प्याज को हमें यहाँ पर अच्छे से भूनना है। और अब देखिएगा प्याज भुनना शुरू हो गई है, प्याज का कलर भी हल्का हल्का चेंज हो गया है और ये सॉफ्ट भी होने लग गई है। तो इस टाइम पर हम इसमें डाल देंगे 1 चम्मच भरकर अदरक लहसुन का पेस्ट और इसको भी प्याज के साथ हम भून लेंगे। और इस टाइम पर अब हम इसमें डाल देंगे एक हरी मिर्च। तो यहाँ पर मैंने हरी मिर्च को गोल गोल काट लिया है, इनको भी हम प्याज के साथ भून लेंगे। अगर आप तीखा कम खाते हो तो हरी मिर्च को स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन इससे बहुत ही अच्छी एक खुशबू आती है, फ्लेवर आता है सब्जी में। और अब देखिए हरी मिर्च भी भुन गई है। तो इस टाइम पर हम इसमें टमाटर डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने एक बड़े साइज के टमाटर को बारीक बारीक काट लिया है और टमाटर को भी हमें इसी तरीके से मीडियम फ्लेम पर चलाते हुए पकाना है। टमाटर को हमें जब तक पकाना है जब तक कि टमाटर अच्छे से सॉफ्ट ना होने लगे। टमाटर हमारा जल्दी से सॉफ्ट हो जाए तो इसके लिए हम इसमें डाल देंगे नमक। तो यहाँ पर हम अभी टेस्ट के अकॉर्डिंग ही नमक डालेंगे, जितना हमें सब्जी में नमक डालना है उतना ही हम यहाँ पर डालेंगे। और अब इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे टमाटर के साथ और मीडियम फ्लेम पर हम इसको चलाते हुए भून लेंगे। और अब देखिएगा टमाटर भी अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो गए हैं। तो इस टाइम पर हम इसमें डाल देंगे कुछ सूखे मसाले। सबसे पहले डाल देंगे हम इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच रेड चिली पाउडर। तो मिर्च आप यहाँ पर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। 1 चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे, आधा चम्मच भुना जीरे का पाउडर डालेंगे। और अब सभी मसालों को हम 2 मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पर भून लेंगे। ये देखिएगा इस तरीके से हम इनको अच्छे से मिक्स करते हुए 2 मिनट के लिए भून लेंगे। मसालों को भूनते हुए 2 मिनट हो गए हैं। तो अब हम मसालों में डाल देंगे लगभग आधा कप के बराबर पानी और चलाते हुए हम सभी मसालों को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो चलिए पैन का ढक्कन लगा देंगे और 4 से 5 मिनट के लिए लो फ्लेम पर हम मसालों को भून लेंगे। और बीच में एक बार हम ढक्कन हटाकर मसालों को चेक कर लेंगे और अच्छे से हमें इनको एक बार और चलाकर मिक्स कर लेना है। ऐसा करने से मसाले नीचे लगने का डर नहीं रहता है। तो चलिए फिर से हम पैन का ढक्कन लगा देंगे और मसालों को भुनने देंगे। और मसालों को भुनते हुए अब 3 से 4 मिनट हो गए हैं और मसाले बहुत ही अच्छी तरीके से भुन गए हैं। ये देखिएगा सारे मसाले बहुत ही अच्छी तरीके से भुन गए हैं और मसालों ने तेल को अलग करना शुरू कर दिया है। इसका मतलब है कि हमारे सभी मसाले बहुत ही अच्छी तरीके से भुन गए हैं। फ्रेंड्स, बहुत ही कम मसालों में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और डिलीशियस सब्जी बनकर तैयार होती है। एक बार आप इस तरीके से सब्जी ज़रूर बनाकर देखिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी।
तो अब हम इसमें डाल देंगे सिम्बल। तो सभी सिम्बल को हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से चलाते हुए हम इनको मिक्स कर लेंगे और 2 से 3 मिनट के लिए हम इनको मीडियम फ्लेम पर मसालों के साथ भून लेंगे। इस तरीके से मसालों के साथ भूनने से इनके अंदर तक मसालों का फ्लेवर बहुत ही अच्छे से जाता है। और अब इनको भूनते हुए लगभग 2 से 3 मिनट हो गए हैं और ये बहुत ही अच्छी तरीके से भुन गए हैं। तो चलिए कढ़ाई का ढक्कन अब लगा देते हैं और सब्जी को कम से कम 4 से 5 मिनट के लिए हम बिल्कुल लो फ्लेम पर पकने देते हैं। और देखिएगा इस तरीके से हम बीच में एक बार इसको ढक्कन हटाकर ज़रूर चेक कर लेंगे, वरना सब्जी नीचे लग सकती है। तो इसलिए बीच में हम इसको एक बार ज़रूर चला लेंगे, क्योंकि हमने इसमें पानी नहीं डाला है, बिना पानी के ही ये सब्जी हम बना रहे हैं, तो इसलिए हमें इसको बीच में एक बार ज़रूर चला लेना है। और अब फिर से हम कढ़ाई का ढक्कन लगा देंगे और 2 मिनट के लिए हम इसको और पकने देंगे। और अब देखिएगा सब्जी को पकते हुए 2 मिनट हो गए हैं और सब्जी हमारी बनकर बिल्कुल तैयार हो गई है। ये देखिएगा बहुत ही बढ़िया और बहुत ही टेस्टी सब्जी हमारी बनकर तैयार हुई है और बहुत ही अच्छी तरीके से ये सॉफ्ट हो गई है। हमने उबालते टाइम इसमें जो नमक डाला था उससे इसका जो लिस्सी लिस्सापन है वो बिल्कुल निकल गया है। तो सब्जी हमारी बिल्कुल भी चिपचिपी नहीं बनी है। ये देखिएगा बहुत ही बढ़िया सब्जी बनकर तैयार हुई है। फ्रेंड्स, इस सब्जी को आप रोटी के साथ, पराठे के साथ खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है। और ये सब्जी सर्दियों में आती है, तो इसलिए ये सब्जी चावल की रोटी के साथ, मक्का की रोटी के साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और ये देखिएगा हमारे सिम्बल भी बहुत ही अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो गए हैं, पूरी तरीके से पक चुके हैं। तो चलिए अब गैस की फ्लेम को हम ऑफ कर देंगे और ऊपर से डाल देंगे हम इसमें कटा हुआ हरा धनिया और अच्छे से हम इसको सब्जी के साथ मिक्स कर लेंगे और 2 मिनट के लिए ढककर रख देंगे। ढककर रखने से जो धनिया का फ्लेवर है वो भी सब्जी के अंदर तक अच्छे से जाएगा। तो चलिए पहले हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और कढ़ाई का ढक्कन लगा देंगे और 2 मिनट के बाद हम इसको सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी आज की बनाई सिम्भल की सब्जी थोड़ी सी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। और जो चैनल पर पहली बार आए हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन का बटन प्रेस करना ना भूलें, जिससे कि मेरी आने वाली सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। Thank you.